नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 29 जून सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। डमी अभ्यर्थियों के जरिए कई सरकारी विभागों में नौकरियां हासिल करने के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। पुलिस को आशंका है कि वर्ष 2022 में हुई तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा का पर्चा लीक हुआ था। अगले 24 घंटे में इसे लेकर पुलिस मामला दर्ज कर सकती है। यही नहीं, इस सिलसिले में एसओजी जल्द ही बांसवाड़ा पहुंच सकती है। पुलिस सूत्रों ने बताया कि वर्ष 2022 में प्रदेश के 21,000 तृतीय श्रेणी शिक्षक पदों के लिए भर्ती निकाली थी। परीक्षा के कुछ सेंटर बांसवाड़ा में भी बनाए गए थे। पेपर बांसवाड़ा के एक केंद्र से आउट हुआ, ऐसा मानकर पुलिस जांच कर रही है। पुलिस को मिले इनपुट के बाद कुछ लोगों से पुलिस ने पूछताछ की तो कुछ हाथ नहीं लगा। पुलिस टीम ने शहर में और दो जगहों पर छापामार कार्रवाई की तो कई तथ्य सामने आए। आईजी एस परमीला ने मामले की समीक्षा की है। संसद सत्र के पांचवें दिन राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुआत हुई, लेकिन कार्रवाई शुरू होने के 15 मिनट में ही सदन 12 बजे स्थगित कर दिया गया। हालांकि कार्रवाई दोबारा शुरू होने पर विपक्ष ने एक बार फिर हंगामा कर दिया, जिसके बाद लोकसभा को सोमवार तक स्थगित कर दिया गया। राज्यसभा में धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुआत भाजपा नेता सुधांशु त्रिवेदी ने की, लेकिन विपक्ष ने यहां भी नीट मुद्दे को लेकर हंगामा किया। पूर्व पीएम एचडी देवेगौड़ा ने कहा कि नीट पेपर लीक पर जांच चल रही है, यह बड़ा मामला है, लेकिन विपक्ष को देश के हालात समझने चाहिए। उधर संसद में जाने से पहले राहुल गांधी ने कहा कि देश के युवा घबराए हुए हैं, उन्हें नहीं पता क्या होने वाला है। संसद से यह मैसेज जाना चाहिए कि सरकार और विपक्ष उनकी चिंताओं को लेकर एक साथ है। नीट में 15-15 लाख रुपए लेकर डमी कैंडिडेट्स बने झालावाड़ के 10 मेडिकल स्टूडेंट को दिल्ली पुलिस और मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम ने गिरफ्तार किया। इनमें से 8 की जमानत हो गई, वहीं 2 स्टूडेंट से मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम पूछताछ कर रही है। ये सभी छात्र राजस्थान के ही रहने वाले हैं और एमबीबीएस फर्स्ट ईयर से इंटर्नशिप तक के हैं। मेडिकल कॉलेज झालावाड़ के assistant academic professor doctor Mayank Jain ने बताया, 15 दिन पहले दिल्ली पुलिस की जांच टीम ने हमसे 8 छात्रों के बारे में जानकारी मांगी थी। हमें छात्रों के नाम बताए गए थे। ये सभी छात्र झालावाड़ मेडिकल कॉलेज के थे। पूछताछ के बाद इन्हें गिरफ्तार किया गया था। 8 छात्रों की बाद में जमानत हो गई थी, जबकि 2 छात्रों से मुंबई की टीम ने पहले पूछताछ की, फिर उन्हें गिरफ्तार कर ले गई। अभी दोनों छात्र मुंबई क्राइम ब्रांच की कस्टडी में हैं। आज दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमियों की नज़र टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल मैच पर होगी। भारतीय समय अनुसार रात 8 बजे भारत और साउथ अफ्रीका की टीमें वर्ल्ड कप की ट्रॉफी के लिए आमने सामने होंगी। साउथ अफ्रीका पहली बार किसी वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचा है। वहीं इंडिया ने इंग्लैंड को हराकर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के फाइनल में जगह बना ली है। जीत एक तरफा हासिल की। कप्तान रोहित शर्मा ने रन बनाए। कुलदीप यादव और अक्षर पटेल ने इंग्लैंड को ऑल आउट कर दिया। गयाना के जिस पिच पर इंग्लिश बल्लेबाजी 103 रन पर सिमट गई। इंडिया अब बारबाडोस में साउथ अफ्रीका से खिताबी मुकाबला खेलेगी। इंडिया 2007 में खिताब जीत चुकी है और 2014 का फाइनल हारी थी। हनुमानगढ़ के एक डॉक्टर को लॉरेंस गैंग द्वारा WhatsApp कॉल और मैसेज के जरिए फिरौती के लिए जान से मारने की धमकी के मामले में पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। टाउन निवासी डॉक्टर पारसमल जैन ने दी रिपोर्ट में बताया कि अज्ञात युवक ने उसके WhatsApp नंबरों पर कॉल कर अपने आप को लॉरेंस गैंग का साथी अनमोल बिश्नोई बताते हुए फिरौती मांगी। फिरौती नहीं दिए जाने पर उसने उसको जान से मारने की धमकी दी। पारसमल जैन ने बताया कि बीते कई दिनों से उसको रोहित गोदारा और अनमोल बिश्नोई के नाम से जान से मारने की धमकी दी जा रही है। जांच अधिकारी ज्योति ने बताया कि जिन नंबरों से पारसमल जैन के पास WhatsApp कॉल आई, उन नंबरों की पड़ताल की जा रही है। ज्ञात रहे कि जनवरी 2023 में भी डॉक्टर पारस जैन को लॉरेंस गैंग ने फिरौती के लिए धमकी दी थी। मामले में पुलिस ने ऋतिक बॉक्सर सहित आधा दर्जन युवकों को गिरफ्तार किया था। उधर श्रीगंगानगर के एक युवा व्यापारी को भी फिरौती के लिए जान से मारने की धमकी दिए जाने की चर्चाएं हैं। जयपुर स्टेट हाईवे पर गोली लगने से प्रॉपर्टी कारोबारी की मौत हो गई। देर रात प्रॉपर्टी कारोबारी अपने तीन दोस्तों के साथ चलती कार में शराब पार्टी कर रहा था। इस दौरान चली गोली से बिजनेसमैन को लग गई। तीनों दोस्त ही युवक को एसएमएस अस्पताल लेकर पहुंचे। डॉक्टर ने बिजनेसमैन को मृत घोषित कर दिया। इसके बाद तीनों मौके से भाग निकले। सूचना पर पहुंची जमवा रामगढ़ थाना पुलिस ने शव को मोर्चरी में रखवाया। पुलिस ने दो साथियों को राउंड अप कर लिया है। तीसरे साथी की तलाश की जा रही है। थानाधिकारी एसआई हरदयाल मीना ने बताया कि गोली लगने से खसानों की ढाणी लाली जमवा रामगढ़ निवासी 26 वर्षीय मुकेश गुर्जर की मौत हो गई। पुलिस जांच कर रही है कि किसी रंजिश में आकर गोली मारी गई है या गलती से हुए फायर में मुकेश को गोली लगी है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग के लिए प्रोग्रामर पदों पर भर्ती के लिए संशोधित नोटिफिकेशन जारी किया है। नोटिफिकेशन के अनुसार पूर्व में 216 पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी। इन पदों में अब 136 पदों की बढ़ोतरी की गई है। अब कुल अभ्यर्थी तीन सौ बावन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अधिक जानकारी के लिए संशोधित नोटिफिकेशन अवश्य देखें। जिन अभ्यर्थियों ने सी एस, I T में B Tech, B E, M Tech, computer science, I T में ई सी ई और एम सी ए, एम एस सी की डिग्री हासिल कर रखी है, वे इन पदों के लिए आवेदन करने के लिए पात्र हैं। हरियाणा के चरखी दादरी में दिल्ली पुलिस के एक जवान ने अपनी ही बहन के घर पर फायरिंग की। घटना में गोली लगने से 55 वर्षीय छोटेलाल की मौत हो गई, जबकि सुरेंद्र, शकुंतला और शिवम घायल हो गए। घायलों को रोहतक पीजीआई पहुंचाया गया है। सूचना मिलने पर पुलिस को मौके पर गोलियों के कई खोल, वारदात में इस्तेमाल की गई कार और कार के अंदर से पुलिस वर्दी बरामद हुई है। डिप्टी एसपी सुभाष चंद्र ने बताया कि गांव घसौला के रजत पुत्र सुरेंद्र की शादी आरोपी दिल्ली पुलिस के जवान साकेत निवासी गोपाल वास की बहन उषा से दिसंबर 2023 में हुई। जब लड़की के घर वालों को बताया कि रजत गृह मंत्रालय में नौकरी करता है, लेकिन बाद में पता चला कि रजत के पास नौकरी नहीं है। इससे साकेत नाराज था। इसके अलावा रुपए के लेन देन की बात भी सामने आई है। रजत ने साकेत पर सख्त सख्त कार्रवाई की मांग की है। जॉइंट सीट एलोकेशन अथॉरिटी के जरिए देश के प्रतिष्ठित इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी आईआईटी में प्रवेश की प्रक्रिया जारी है। इसी बीच आईआईटीज ने अपने नए शैक्षणिक सत्र का शेड्यूल जारी किया है। इसमें महत्वपूर्ण तारीखों का ऐलान किया गया है, जिनके अनुसार 15 जुलाई से लेकर 19 अगस्त के बीच अधिकांश आईआईटी का नया शैक्षणिक सत्र शुरू होगा। इनके जरिए bachelor of technology, integrated MTech व डुअल डिग्री कोर्स में एडमिशन लेने में सफल हुए कैंडिडेट्स को रिपोर्टिंग और क्लास कमेंसमेंट की डेट भी जारी की गई है। जोसा 2024 के ऑफिशियल वेबसाइट पर यह रिपोर्टिंग शेड्यूल उपलब्ध है। आईआईटी बॉम्बे के सफल विद्यार्थियों को 26 जुलाई को ओरिएंटेशन सेशन के लिए रिपोर्ट करना होगा। आईआईटी बॉम्बे की कक्षाएं 29 जुलाई से शुरू होंगी। आईआईटी इंदौर की रिपोर्टिंग 19 अगस्त है। पंजाब के पटियाला में पिहोवा हाईवे पर गांव अकबरपुर अफगाना में लग्जरी कार और कैंटर की भीषण टक्कर में दो युवकों की मौत हो गई। दोनों मृतक अपनी लग्जरी बीएमडब्ल्यू कार में सवार थे। कैंटर को ओवरटेक करते समय यह हादसा हुआ, जिसमें दो दोस्तों की जान चली गई। जानकारी के अनुसार गांव रोहट जगीर निवासी जतिंदर सिंह की शिकायत पर थाना जुल्का की पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। मृतकों की पहचान संदीप सिंह और उसके दोस्त लखविंदर सिंह निवासी रोहट जागीर के रूप में हुई है। बीएमडब्ल्यू कार संदीप सिंह की थी, जिसे पुलिस ने कब्जे में ले लिया। दोनों दोस्त रात को गुरुद्वारा साहिब डेरा घुल्ले गांव अकबरपुर अफगाना के पास पहुंचे, जहां एक कैंटर चालक ने सामने से आ रही कार को ओवरटेक किया और संदीप सिंह की कार को टक्कर मार दी। पुलिस ने कैंटर चालक ओम प्रकाश निवासी गांव मीरापुर के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जयपुर के न्यू सांगानेर रोड पर अवैध अतिक्रमण के खिलाफ जयपुर विकास प्राधिकरण की कार्रवाई तीसरे दिन भी जारी रही। जेडीए की ओर से सांगानेर से विधानसभा चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी रहे पुष्पेंद्र भारद्वाज के ऑफिस से अतिक्रमण हटाया गया। जयपुर विकास प्राधिकरण की टीम ने सांगानेर पुलिया के नजदीक कार्रवाई की। अब तक इस पूरी कार्रवाई में 400 से ज्यादा अवैध निर्माणों को ध्वस्त किया जा चुका है। मानसरोवर मेट्रो स्टेशन के पिलर से लेकर सांगानेर पुलिया तक चल रही अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की जा रही है। जेडीए अधिकारियों के अनुसार हाउसिंग बोर्ड की बाउंड्री में सड़क को 200 फीट चौड़ी की जाएगी। जेडीए की टीम सेक्टर रोड पर पिछले कुछ सालों में हुए 40 से 50 फीट तक अतिक्रमण को हटा रही है। इसमें कुल 690 निर्माण आ रहे हैं। इनमें भी 15 से अधिक रेस्टोरेंट, 20 से ज़्यादा मैरिज गार्डन, फार्म हाउस समेत 500 से ज़्यादा दुकानें शामिल हैं।